दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। राजनीति हो, समाज नीति हो, समाज हो, आंसुओं की बड़ी कीमत होती है। आंख से गिरने वाला आंसू जाने आपको कहां तक पहुंचा दे। कई बार की तो ये भी होता है कि आपके आंसू वैसे ही चले जाते हैं और कई बार आंख से निकला हुआ आंसू आपको या आपके चाहने वालों को आगे तक पहुंचा देता है। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि आज भारतीय जनता पार्टी की लिस्ट जारी हुई। भारतीय जनता पार्टी ने आज 21 कैंडिडेट्स की लिस्ट जारी की है। उसके अंदर एक तो उन्होंने अपना कैंडिडेट चेंज किया है पिहोवा का, अजनाला साहब बदले गए हैं और उनके स्थान पर शर्मा जी आए हैं। अगले वीडियो में बताऊंगा अजनाला क्यों बदले गए। मैं आपसे जो बता रहा हूं कि जो 21 कैंडिडेट की लिस्ट आई है उस लिस्ट के अंदर दो नाम हैं। एक तो बावल विधानसभा क्षेत्र से, उनका नाम है डॉक्टर कृष्ण कुमार, और दूसरा नाम है होडल विधानसभा क्षेत्र से, उनका नाम है हरेंद्र सिंह रामरतन। ये दोनों चौधरी रामरतन जो पूर्व विधायक थे होडल के, उनके परिवार से हैं। हरेंद्र रामरतन तो उनके बेटे हैं रामरतन जी के, और कृष्ण कुमार रामरतन जी के दामाद हैं। मैं जो आपको सारी बता रहा था, चौधरी रामरतन भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे 2014 के विधानसभा चुनाव से पहले। 2014 के विधानसभा चुनाव में चौधरी रामरतन को भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंडिडेट बनाया, उनको टिकट दिया होडल विधानसभा से। चुनाव हार गए, रामरतन चुनाव नहीं जीत पाए और चौधरी उदय भान जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आजकल हैं, वो वहां चुनाव जीत गए 2014 में। 2014 के बाद में 2019 आ गया। 2019 के चुनाव में रामरतन के बेटे हरेंद्र रामरतन टिकट चाहते थे होडल विधानसभा का, बड़ी तैयारी भी थी। और हरेंद्र रामरतन के जो पुरोधा हैं, हरेंद्र रामरतन के जो बैकबोन हैं, हरेंद्र रामरतन को जो सपोर्ट देते हैं वो है कृष्णपाल गुर्जर, केंद्रीय राज्य मंत्री। कृष्णपाल गुर्जर जो फरीदाबाद के सांसद हैं, उनका पूरा समर्थन मिलता है हरेंद्र रामरतन को। कृष्णपाल गुर्जर ने भी ट्राई किया, कोशिश की उनको टिकट दिलवाने की 2019 के चुनाव में, सफल नहीं हुए, टिकट नहीं मिल पाया हरेंद्र को। जो मैं आपसे आंसू वाली बात कह रहा था, तो 2019 के चुनाव से पहले औरंगाबाद गांव के अंदर रैली हुई थी। उस रैली के अंदर चौधरी रामरतन को बैठने के लिए यथोचित स्थान नहीं मिला था मंच पर, तो मंच पर उनकी रुलाई फूट पड़ी थी। मंच पर रुलाई फूट पड़ी थी चौधरी रामरतन की। वो सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, अखबारों में, तमाम मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वो फोटो छपे थे, आप भी इसमें देख सकते हैं।
चुनाव बीत गया 2019 का, टिकट मिला नहीं हरेंद्र रामरतन को। उसके बाद भी कई ऐसे मौके आए जब चौधरी रामरतन कई बार अपने आप को असहाय सा, निराश्रित सा महसूस करते थे भारतीय जनता पार्टी में। इधर दूसरी तरफ हरेंद्र रामरतन उनके बेटे, वो लगातार कृष्णपाल गुर्जर के सारथी के रूप में होडल विधानसभा क्षेत्र में लगे रहते थे। लोकसभा का चुनाव आ गया 2024 का। ये 2024 का लोकसभा चुनाव बहुत महत्वपूर्ण था और इस चुनाव के अंदर होडल विधानसभा के अंदर खासकर कहा जाता था कि होडल विधानसभा में चुनाव भारतीय जनता पार्टी बहुत बुरी तरह हार सकती है। राजनीतिक पंडित अनुमान लगाते थे कि होडल विधानसभा में भाजपा के कैंडिडेट कृष्णपाल गुर्जर जो लोकसभा के कैंडिडेट थे, अनुमान लगता था, राजनीतिक पंडित कहते थे कि ये डिफरेंस हो सकता है 20, 25, 30, 40 हजार, यहां तक की बात आती थी। चुनाव हुआ, मतदान हुआ और चुनाव का परिणाम आया। चुनाव परिणाम के अंदर 500 वोट से कृष्णपाल गुर्जर पीछे रहे। जहां 30, 25, 30, 40 हजार की बात होती थी, वो मार्जिन घट के 500 तक आ गया। हरेंद्र रामरतन टिकट की ट्राई में थे पूरी तरह से और आश्रित थे, समर्पित थे, या उनको जो भी सहारा था वो केवल कृष्णपाल गुर्जर का। कई बार निजी बातचीत में कहते थे कि भाई मेरी तो मंत्री जी तक ही पहुंच है। खैर, हरेंद्र रामरतन को अब टिकट मिल गया। चौधरी रामरतन के बेटे हरेंद्र रामरतन को विधानसभा का टिकट मिल गया, आज जो सूची जारी हुई। और दूसरा टिकट मिला डॉक्टर कृष्ण कुमार को। डॉक्टर कृष्ण कुमार को बाबल विधानसभा क्षेत्र से टिकट मिला है। वहां के जो विधायक थे बनवारी लाल, डॉक्टर बनवारी लाल, डॉक्टर बनवारी लाल एसएमओ हुआ करते थे कभी। नौकरी के बाद जब वो राजनीति में आए और नौकरी के दौरान में वो एसएमओ, सीनियर मेडिकल ऑफिसर हुआ करते थे। पलवल के नागरिक अस्पताल में भी उनकी ड्यूटी थी। डॉक्टर बनवारी लाल का टिकट कट गया है आपकी बार, दो बार के विधायक, मंत्री, कैबिनेट मंत्री, उनका टिकट काट करके और भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया है अब डॉक्टर कृष्ण कुमार को। डॉक्टर कृष्ण कुमार फरीदाबाद, रेवाड़ी, इन तमाम जगहों पर सीएमओ, सिविल सर्जन रहे थे। अभी आजकल वो हेल्थ डायरेक्टर थे और आज सुबह ही उन्होंने हेल्थ डायरेक्टर के पद से इस्तीफा दिया और दोपहर होते होते उनको टिकट मिल गई। रामरतन जी के दामाद हैं डॉक्टर कृष्ण कुमार। डॉक्टर कृष्ण कुमार के बारे में कहा जा रहा है कि उनको टिकट दिलवाने में जो प्रमुख योगदान है राव इंद्रजीत सिंह का है। लेकिन जो मैं आपको वीडियो के शुरू में कह रहा था कि ये रामरतन की जो आंसू गिरे थे, एक बार, दो बार, तीन बार, कई स्थानों पर, कई बार जब मन से वो कहते थे भरे मन से कि वो सम्मान नहीं मिल पा रहा, तो आज भारतीय जनता पार्टी से रामरतन को वो सम्मान मिल गया कि एक ही परिवार में दो टिकट मिल गई। जीजा साले को टिकट मिल गई और आप कहें तो बेटे और दामाद को टिकट मिल गया।
इसे कहते हैं राजनीति का या किसी भी क्षेत्र में डबल डोज, डबल बूस्ट। और डबल बूस्ट के साथ में अब रामरतन एक तरफ जहां हरेंद्र रामरतन अपने बेटे के लिए चुनाव प्रचार में लगेंगे, तो दूसरी तरफ जो उनके सीएम और सिविल सर्जन दामाद थे कृष्ण कुमार, आजकल तो हेल्थ डायरेक्टर थे डॉक्टर कृष्ण कुमार, उनके चुनाव प्रचार में लगेंगे। आपको क्या लगता है कि क्या ये अश्रुओं का पारितोषिक है और या फिर मेहनत? आपको क्या लगता है कि क्या बावल से डॉक्टर कृष्ण कुमार कामयाब हो पाएंगे? और आपको क्या लगता है कि होडल में हरेंद्र रामरतन चौधरी उदय भान को कितनी बड़ी चुनौती दे पाएंगे? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।